नमस्कार, मैं Khushboo Rai, आप देख रहे हैं NMF news. लोकसभा चुनाव खत्म हो चुके हैं और अब बारी है विधानसभा चुनाव की। साल के अंत में चार राज्यों में विधानसभा चुनाव होना है, जिसमें आपको बता दें कि हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड और jammu kashmir में ये चुनाव होने वाले हैं। jammu kashmir को लेकर अभी अटकलों का बाजार गर्म है, इसलिए आज बात करेंगे तीन राज्यों के बारे में, झारखंड, महाराष्ट्र और हरियाणा के बारे में। जानेंगे कि यहाँ की भविष्यवाणी क्या है, कैसी सरकार यहाँ पर अब राज करने वाली है, क्या सरकार रिपीट होगी या फिर सत्ता परिवर्तन देखने को मिलेगा। और इस पर खास बातचीत के लिए आज एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद है आचार्य जी rakesh chaturvedi जी।
जी।
सर, फिर से स्वागत है आपका।
जी, नमस्कार खुशबू जी, नमस्कार दर्शकों। और खुशबू जी कोर्ट से धन्यवाद आपको इस मंच पर आपने आमंत्रित किया और इतने बड़े देश के राजनीतिक विषयों पर बोलने का मौका दिया आपने।
सर, सौभाग्य है हमारा। सर, बात कर रहे थे हम, जैसा कि मैंने बताया कि अब लोकसभा चुनाव खत्म हो चुके हैं और अब बारी है विधानसभा चुनाव की।
जी। जी। जी।
लोकसभा चुनाव में काफी उथल-पुथल देखने को मिला। जैसा कि हम जानते हैं कि BJP पूर्ण बहुमत के साथ सरकार नहीं बना पाई है, सहयोगियों की जरूरत पड़ी है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
इस साल BJP के लिए कैसा रहने वाला है? झारखंड की बात कर ले जहां पर फिलहाल अभी गठबंधन की सरकार है, महाराष्ट्र की बात कर ले जहां पर BJP ही है राज्य में, और हरियाणा की बात कर ले जहां पर BJP सत्ता पर है।
जी, जी।
कैसा रहने वाला है और किस तरीके से आप देखते हैं आगे की भविष्यवाणी क्या है इन तीन राज्यों की?
देखिए, एक-एक करके राज्यों के बारे में चर्चा किया जाए मुझे लगता है तो उचित रहेगा और लोगों को समझने में भी आसानी रहेगी।
जी। तो
सबसे पहले अगर हम झारखंड की बात करते हैं, क्योंकि बहुत उथल-पुथल वहाँ पे हुई है।
जी।
अगर देखा जाए कि एक सिटिंग सीएम अरेस्ट हुए और वहाँ पर पद परित्याग करके फिर एक लंबे समय तक वह जेल में रहे और वहाँ पर उनके सहयोगी एक उनकी पार्टी से जुड़े हुए नए लोग को, नए व्यक्ति को सत्ता मिली और champai soren को।
बहुत ही ज्यादा। बिल्कुल।
और वहाँ पर अब देखें एक बार पुनः फिर आकर के hemant soren ने सीएम पद संभाल लिया है।
संभाल लिया है, जी।
तो इतने ज़्यादा उथल-पुथल के बावजूद hemant soren की गद्दी को कोई हिला नहीं पाया।
हम्म।
आप देखिए, अगर देखेंगे कि उस गद्दी को कोई हिला नहीं पाया।
हम्म।
हमने आप ही के मंच पर बहुत पहले जिस समय यह अरेस्ट हुए थे, हमने बोला था कि झारखंड के लोगों के बीच और झारखंड के अगर डेवलपमेंट को देखा जाएगा तो उसमें hemant soren का बड़ा योगदान है।
जी।
अगर आप बिहार राज्य की तुलना करें और बिहार से अलग होने के बाद झारखंड की तुलना करें तो दोनों राज्यों में एक पड़ोसी ही हैं और मुझे लगता है संसाधनों के विषय में झारखंड फिर भी कह लीजिए कि पिछड़ा हुआ था या सबसे बिहार के में जब वह हिस्सा था तो सबसे पिछड़े हुए हिस्से में वह गणना की जाती थी उस हिस्से की।
हम्म।
लेकिन आज स्थितियां परिस्थितियां देखें तो मुझे लगता है कि बिहार से कई गुना मुझे लगता है कि आगे अगर समय के अनुसार गणना किया जाए तो मुझे लगता है कि बहुत हद तक डेवलप हो चुका है और उसके पीछे वहाँ पर वहाँ की सरकार का, उसमें भी व्यक्तिगत रूप से hemant soren का योगदान है। और जितना मैं उनके चेहरे, भावभंगिमा और किसी के माध्यम से हमें उनका प्रभाव देखने को मिला था, वहाँ पर सत्ता के काफ़ी करीबी हैं, हमारे एक मित्र भी हैं, और उनके माध्यम से जितना हमने उनके गणना किया, उनके प्रभाव का, उनके सामान्य फोटोग्राफ्स मंगा करके उनके चेहरे का, मस्तक का, तो वह अपने लोगों के लिए यानी अपने संप्रदाय के लिए, चाहे वहाँ देखा जाए वह जो है आदिवासी समाज है, मूलवासी, वहाँ के मूल निवासी जो हैं, उनके लिए उनके अंदर लड़ने की कला है, उनके लिए लड़ते हैं, उनके उत्थान के लिए काम कर रहे हैं, उनको आगे लाने के लिए प्रयासरत हैं वो।
आदिवासी मूलवासी जी। हम्म। जी बिल्कुल।
तो ऐसी स्थितियों में वहाँ पर प्रभाव उनका बहुत ज़्यादा है और लोगों का पूर्णतया उनको सपोर्ट है और आने वाले समय में मुझे नहीं लगता है कि उनके प्रभाव में अभी कमी वहाँ पर दिखेगी।
जी। बिल्कुल, मतलब कुल मिलाकर देखा जाए तो झारखंड में एक बार फिर से hemant soren ही आपको सीएम बनते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल मुझे नजर आ रहे हैं और मुझे लगता है कि पिछली बार से ज़्यादा सीटों के साथ वह आएंगे, उनके प्रभाव में, उनकी पार्टी के प्रभाव में भी वृद्धि वहां पर देखने को मिलेगी।
चलिए, ये तो थी झारखंड की बात। अब बात कर लेते हैं महाराष्ट्र की।
जी।
काफी ज्यादा उथल पुथल वहां भी हमने देखा बीते दिनों, बीते सालों बात करें तो, और अब थोड़ा सेटल डाउन हुआ है, लेकिन तुरंत अब चुनाव आने वाले हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
क्या लगता है कैसा रहने वाला है?
देखिए, महाराष्ट्र की अगर तुलना होगी और वहाँ की राजनीतिक गणना की तुलना होगी तो मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर BJP अपनी गलती का सुधार कर लेती है, यानी कि shivsena को तोड़ने का काम जो उन्होंने किया और shivsena को यानी मूल shivsena, हालांकि अब कह लीजिए कि कोर्ट ने तो दे दिया है शिंदे जी को, लेकिन अगर देखा जाए उद्धव ठाकरे एक पारिवारिक रूप से shivsena को खड़ा करने के पीछे जो व्यक्तिगत योगदान उस परिवार का रहा है, उसको जो दरकिनार किया गया, वो अगर भूल रिकवर करती है, मैं गलती इसलिए कहूँगा खुशबू जी, यहाँ पर ज्योतिषीय सिद्धांत भी है और एक सामान्य एक इंसानियत के नाम पर भी सिद्धांत है कि अगर कोई जीवन भर किसी स्थान पर आपका मित्र बनकर लड़ाई लड़ा है तो मुझे लगता है कि एक शत्रु को मिला करके शासन देने से अच्छा अपने मित्र को अगर वह गलत भी है तो उसको शासन दे दिया जाए और उसको सुधार करने का प्रयास किया जाए।
हम्म। हम्म। शिंदे जी को, जी। हम्म। हम्म। जी।
तो वहाँ पर मुझे लगता है कि BJP ने, चाहे कह लीजिए कि वहाँ के क्षेत्रीय नेताओं के दबाव में या फिर कह लीजिए कि अपने एक अहम में आकर के वहाँ पर जो फैसला लिया था, आप देखी हैं कि लोकसभा चुनाव में भी वहाँ पर प्रभाव उसका दिखा है और वहाँ पर सीटों में कमी आई है।
प्रभाव देखने को मिला है, कमी आई है।
तो यह अगर सुधार भारतवर्ष की राजनीति में अगर BJP अपने संगठनों को फिर से संगठित कर, पुराने जो nda घटक दल थे उनको फिर से संगठित करके जोड़ने का प्रयास करती है तो वहां पर BJP के लिए परचम लहराने का मौका रहेगा। लेकिन अगर विफल हो रही है और अभी भी वह उद्धव ठाकरे को नज़रअंदाज कर रही है तो आप देखेंगी कि उद्धव ठाकरे का जो है, जो विधानसभा चुनाव है, उद्धव ठाकरे की पार्टी की shivsena का प्रभाव वहां पे वृद्धि होगी और साथ ही साथ फिर congress की भी सीटें वहां पर बढ़ेंगी और उद्धव ठाकरे और congress के बीच कहीं ना कहीं, साथ ही साथ जो शरद पवार की एनसीपी है उसके बीच कहीं ना कहीं सरकार बनने के लिए तैयार आप देखेंगे कि वहां पे लोग मिलेंगे।
मतलब वहां पर भी सत्ता परिवर्तन होता हुआ नजर आ रहा है और घाटा BJP को।
एकदम होता हुआ नजर आ रहा है कि अगर अपनी, हाँ, अगर अपनी भूल नहीं सुधारती है और सम्मान नहीं देती है अपने सहयोगी घटक दलों को तो 100% घाटा वहां पर होगा, क्योंकि ajit pawar हों या चाहे वह shivsena से निकल करके शिंदे की बात किया जाए तो सबको लोग, अब वहाँ के लोग जो हैं, चर्चाएं हैं, मैं तो अभी होकर आया हूँ तो कुंडली विश्लेषण के साथ मैं वहाँ पर लोगों से भी प्रभाव लेता हूँ, क्योंकि ग्रही अंदाज से मैं थोड़ा सा कुछ चीज़ों का शोध करता हूँ, तो मैंने वहाँ पाया कि लोग विरोध कर रहे हैं कि दोनों ही बगावती लोगों को बना करके सरकार में बिठाने की वजह से BJP से लोग नाराज हैं और बहुत हद तक इन तीनों के shivsena का, चाहे वह ajit pawar के एनसीपी का, इन तीनों लोगों के लिए वहाँ पे कुछ ना कुछ लोगों के बीच नकारात्मकता फैली हुई है।
हम्म। हम्म। दो राज्यों की बात की हमने, पहला झारखंड, दूसरा महाराष्ट्र, और दोनों ही जगह से BJP घाटे में नजर आ रही है।
जी। जी। जी।
अब बात हम हरियाणा की कर लेते हैं।
जी।
वहां पर भी अगर हम राजनीतिक उथल-पुथल देखें तो काफी ज्यादा रहा है।
जी।
कुछ ही समय पहले nayab singh saini को यहाँ पर सीएम बना दिया गया और अब तुरंत से चुनाव होने हैं।
बिल्कुल। जी।
किस तरीके से देखते हैं nayab singh saini के अंदर वो बातें हैं कि वो BJP को आगे ले जा सके और एक बार फिर से वहां पर सत्ता में बिठा सके?
देखिए, हरियाणा के ऊपर मेरी जो गणना है, मैं इसको संदेहात्मक भी नहीं रखूंगा, इसको 100% सत्यता के साथ मैं बोलूंगा। माँ भगवती सम्मान करे मेरी वाणी का। अगर वहां पर चुनाव हो रहे हैं तो आप देखेंगी, मैं पहले भी बोल चुका हूं, ना तो खट्टर साहब का वह प्रभाव दिखा, ना ही सैनी साहब का वहां प्रभाव दिख रहा है, और वहां पर BJP अपने अभी भी प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए निरंतर अग्रसर है और वहां पर केंद्र का पूर्ण रूप से हस्तक्षेप लगातार चल रहा है।
जी। हम्म।
ना तो वहां मुख्यमंत्री को कभी स्वतंत्र कार्य करने दिया गया, ना अभी भी कार्य करने दिया जा रहा है।
जी। हम्म।
तो ऐसी स्थितियों में हरियाणा में तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। हरियाणा में 100% इस बार आप देखेंगी congress वापसी करती हुई नजर आ रही है और एक बहुत तेजी के साथ congress वहां पे वापसी करेगी। हो सकता है कि लड़ाई बड़ी कठिन हो जाए या बारीकी के साथ कोई मौका मान ले, लेकिन वहां पर प्रभाव वृद्धि की, अगर सीट वृद्धि की बात करेंगी तो congress नंबर 1 पे जाने वाली है।
मतलब तीन राज्यों को लेकर हम बात कर रहे थे और तीनों ही राज्यों में BJP को बड़ा घाटा होता हुआ नजर आ रहा है।
जी। मैं घाटा भी नहीं कहूंगा खुशबू जी, इसको मैं राज सत्ता ना मिलना यानी सरकार ना बना पाना, मैं सौ प्रतिशत इसको कहूंगा। हो सकता है किसी राज्य में सीटों में कुछ अंतर लाभ मिल जाए, लेकिन सत्ता के करीब वह नहीं पहुंच पाएंगे।
हम्म। इन तीनों राज्यों में जब विधानसभा चुनाव जोरों पर रहेगा, चुनाव को लेकर के बातें जोरों पर रहेगी, राजनीति गर्म रहेगी, उस वक्त PM modi का चेहरा कितना प्रभावशाली होगा, क्या लगता है?
जी। देखिए, आज नहीं ढाई वर्ष पहले हम आप ही के दूसरे मंच पर बोल चुके हैं और चुनाव के समय में उस बात की भी पुष्टि कर चुके हैं। PM modi का चेहरा अब ढलान की तरफ है, यानी सूर्यास्त की तरफ है, और अब वह प्रभाव नहीं रहा, ना तो उनकी वाणी में, ना उनके वक्तव्यों में, ना उनके वक्तव्यों के में आकर्षण में।
हम्म।
तो अब आप देखेंगे 2024 यही एक कारण था कि हर जगह मोदी है तो मुमकिन की जगह मोदी है तो गारंटी है शब्द दिया गया, लेकिन ना तो मोदी काम आए ना उनकी गारंटी काम आई, और हर जगह जो है बनाया गया गुबार रूपी अहंकार रूपी जो पहाड़ था सीटों का, वह पूर्णतया ढह गया और अभिमान भी लोगों का ढह गया।
हम्म। गारंटियां काम आई, ढह गया है।
तो ऐसी अवस्था में अब मोदी जी का प्रभाव एकदम से सूर्यास्त की तरफ है। तो अब मोदी जी को छोड़ करके वहाँ के मुझे लगता है BJP अगर अपना उत्थान चाहती है, अपना एक फिर से पुनः वह बढ़ना चाहती है, तो अब वहाँ के लोकल नेताओं का, जैसे उत्तर प्रदेश में एक योगी जी के चेहरे को लोग प्राथमिकता दे रहे हैं, उत्तराखंड में लोग पुष्कर सिंह धामी के चेहरे को प्राथमिकता दे रहे हैं, ऐसे ही अन्य जगहों पर भी कुछ लोकल चेहरे वहां के व्यक्तिगत चेहरों को आगे ले आए और उनको प्रभाव में लाए, तो यह BJP के लिए भी बेहतर रहेगा।
पुष्कर सिंह धामी का,
खुशबू जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी। तो आचार्य जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, बात कर रहे थे विधानसभा चुनाव को लेकर। जैसा कि शुरुआत में भी मैंने आपको बताया कि साल के अंत में चार राज्यों में चुनाव होने हैं, जिसमें से एक पर अभी अटकलों का बाजार तेज है। बाकी तीन राज्यों में BJP यहाँ पर हारती नजर आ रही है। सत्ता परिवर्तन दो राज्यों में होगा और तीसरे राज्य में वापसी करने वाली है सरकार, और वो है राज्य झारखंड। देखना होगा कि ये जो भविष्यवाणी है ये कितना प्रतिशत सत्य साबित होता है। फिलहाल इस खास वीडियो में इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।